हेलो बच्चों, आज के बाद आपकी सारी प्रॉब्लम्स डिग्रीज के ऊपर जितनी भी आपको प्रॉब्लम क्रिएट होती हैं वो सारी खत्म हो जाएंगी। आज मैं आपको इंग्लिश ग्रामर में आपको डिग्री पढ़ाऊंगा। जो डिग्री बनती है, डिग्री में प्रॉब्लम क्यों आती है, डिग्री में क्रिएटिंग आपकी प्रॉब्लम क्रिएट क्यों होती है, आज के बाद सारी डिग्रीज प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएंगी। आप बिल्कुल धैर्य के साथ बैठिए और शांतिपूर्वक समझिए और देखिए, मैं आपको यूपी बोर्ड वाले बच्चों को बहुत ही अच्छी तरीके से आ, आप बच्चे डेवलप कर सकते हैं इससे। देखिए, तो मैं आपको डिग्री पढ़ाने जा रहा हूं। डिग्री, डिग्री मीन्स होता है पद। पद कहते हैं जैसे किसका कितना पद है, किसका कितना पद है, किसका ज्यादा है, किसका कम है, किसकी रैंक ज्यादा है, इसको सिनोनिम्स कहते हैं, इसका रैंक होता है। ठीक है, तो डिग्री में क्या है, ये एडजेक्टिव बेस पर बनाई जाती हैं। किस पर बनाई जाती हैं? एडजेक्टिव बेस पर। ये एडजेक्टिव पर बनाई जाती हैं। मैं ये नहीं कहूंगा कि सभी एडजेक्टिव बेस पर डिग्री बनाई जा सकती हैं, लेकिन ऐसा नहीं कहेंगे। लेकिन जितनी भी बनेंगी, जितनी भी बनेंगी वो सभी अधिकांश एडजेक्टिव बेस पर ही बनेंगी, क्योंकि एडजेक्टिव होता है विशेषण, और विशेषण के बारे में आपको जान लेना चाहिए। विशेषण वह होता है जो नाउन प्रोनाउन की विशेषता बताता है। ठीक है, तो आज से देखिए, चलो वीडियो को शुरू करते हैं। यदि बच्चों आपको क्वालिटी अच्छे से दिखाई नहीं दे रही है तो यूट्यूब की सेटिंग में जाकर के आप अपनी क्वालिटी बढ़ा लें। ठीक है, तो आपको अच्छी तरीके से दिखाई देगी और आपको अच्छा बेहतर समझ में आएगा। ठीक है, तो देखिए आगे। डिग्री तीन प्रकार की होती हैं। There are three types of degree. Number first होती है positive degree, नंबर दो होती है Comparative degree, नंबर तीन होती है Superlative degree. ठीक है, अब positive degree की बात कर रहे हैं। पहले तो मैं आपको ये बेसमेंट बताता हूं कि positive degree किस प्रकार से शुरू होती है। तो देखिए आगे, जैसे हमारा कोई भी एडजेक्टिव है, normal without added any extra word, कोई भी एडजेक्टिव है, गुड या वेल, दोनों की Comparative degree जो होती है वो आपकी बेटर होती है। सुपरलेटिव होती है इसकी बेस्ट। इसमें अधिकांश क्या है, Comparative degree जो बनाई जाती है वो किसी भी एडजेक्टिव में अधिकांश जैसे बोला जाता है तो उसमें ई आर और सुपरलेटिव में ई एस टी या एस टी लगाने से आपकी सुपरलेटिव बनके तैयार हो जाती है। तो देखिए, जैसे स्मार्ट है तो इसकी कंपैरेटिव हो जाएगी स्मार्टर, सुपरलेटिव हो जाती है स्मार्टेस्ट। जैसे टाल है, टालर, टालेस्ट। बिग है, बिगर कंपैरेटिव हो जाती है, बिगेस्ट सुपरलेटिव हो जाती है। फॉर एग्जांपल ग्रेट है, ग्रेटर कंपैरेटिव होती है, सुपरलेटिव ग्रेटेस्ट होती है। लेकिन ऐसे बहुत सारी हैं, बहुत सारे एडजेक्टिव्स हैं जिनके आप बना सकते हैं। ये आपका आधार है, आपका ये बेस है, आपकी ये फाउंडेशन है, इसके आधार पर आप बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन बहुत से ऐसे भी हैं एडजेक्टिव्स हैं जिनके कंपैरेटिव और सुपरलेटिव उसमें ई आर या ई एस टी लगाने से नहीं बनाए जाते हैं, तो उनसे पहले हम मोर लगाकर कंपैरेटिव बनाते हैं और मोस्ट लगाकर सुपरलेटिव बनाते हैं। चलो आगे देखिए, जैसे वो कौन से एडजेक्टिव्स हैं जिनकी कंपैरेटिव और सुपरलेटिव किस प्रकार बनाई जाती है। जैसे इंटेलिजेंट है तो मोर इंटेलिजेंट कंपैरेटिव हो जाएगी इसकी, सुपरलेटिव मोस्ट इंटेलिजेंट हो जाएगी। ऐसे ही ब्यूटीफुल है, जैसा कि आप समझ सकते हैं अब तो, ठीक है। इसमें बच्चों आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं लानी है। तो इनके बेस पर आप बना सकते हैं डिग्री, ठीक है। तो वो आपको किस प्रकार से यूज करना होगा वाक्य में, वो मैं आपको सभी बाद में बताऊंगा। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, तो फिर आगे लेकर के चलते हैं। मैं एक बाई वन बाई वन करके आपको positive degree, Comparative degree और Superlative degree और सभी का मैं आपको आ, एक दूसरे से मिक्स करके बताऊंगा, सारी चीजें बताऊंगा। पहले आ, अब पहला नंबर देखेंगे तो बच्चों पहले नंबर पे आप देखेंगे positive degree है मेरी। तो positive degree किस प्रकार से शुरू होती है, देखिए positive degree का वह एडजेक्टिव होता है जो without added E R and E S T S T जो बनाया जाता है एडजेक्टिव, उससे यानी क्या है, ये positive degree जो आती है वो अपने सब्जेक्ट की, अपने वाक्य के कर्ता की विशेषता बताने के लिए किया जाता है इसका प्रयोग। जैसे कि आप जैसे सेंटेंस में आप देख सकते हैं, she is a good girl, she is a good girl. इसमें गर्ल क्या है, नाउन है, सी सब्जेक्ट है आपका, is verb है, ए आर्टिकल है, गुड। अब देखेंगे गुड क्या है इसमें। तो सबसे पहले कोई भी वाक्य हो, एडजेक्टिव यदि आपको फाइंड करना नहीं आता है तो एडजेक्टिव फाइंड करने के लिए आप उस सेंटेंस में हाउ लगा के देख लिया, देख लिया करो, सेंटेंस का क्वालिटी निकल के आ जाएगा, उस वर्ड का क्वालिटी निकल के आ जाएगा कि कैसा है, क्या है, कुछ भी करके, यानी आपको एडजेक्टिव फाइंड आउट हो जाएगा सेंटेंस में। तो लड़की कैसी है आप ये लगा के देखिए, अपने आप बोलेगा ये कि वह अच्छी है। तो अच्छी किसकी विशेषता बता रहा है, नाउन की विशेषता बता रहा है। तो अच्छी नाउन की विशेषता बता रहा है, तो अच्छी कौन हो गया, एडजेक्टिव हो गया। क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। जो नाउन की विशेषता बताएगा वह एडजेक्टिव कहलाता है। और अधिकांश एडजेक्टिव्स ऐसे होते हैं जो नाउन की विशेषता बताते हैं उससे पहले ही लगे होते हैं, ठीक है। तो उसमें कोई प्रॉब्लम आपको नहीं लानी है, तो कोई प्रॉब्लम मत लाओ, आप डाउट में मत रहिए। लेकिन कुछ ऐसे भी एडजेक्टिव्स होते हैं जिनकी विशेषता बताते हैं वो कुछ बाद में भी लग जाते हैं, जैसे फास्ट है, एनफ है, ठीक है। कुछ ऐसे भी होते हैं जो एडजेक्टिव है, एडवर्ब का भी काम करते हैं ये, तो ये जिसकी विशेषता बताते हैं उसके पीछे लगे होते हैं। तो ठीक है, तो हम positive degree की बात करते हैं, तो positive degree पर आ जाइए, जैसे ये हो गया। अब बात करते हैं positive degree का सेंटेंस दो प्रकार से बनाया जाता है। जब इसका वाक्य अफर्मेटिव बनाया जाता है, अफर्मेटिव में, तो इसमें तुलना करने के लिए, समान गुणों में तुलना करने के लिए, जैसे एक इतना अच्छा है जितना कि वह है, या सीता जितनी अच्छी है जितनी कि सरला है, ऐसे उतना जितना बोलने के लिए बराबर इक्वल उसका स्थान देने के लिए आपको किस प्रकार से समझना है, इसमें इतना जितना का अर्थ आता है positive degree में। positive degree में दो प्रकार से इस रूल्स बनाए जाते हैं। कैसे बनाए जाते हैं देखिए बच्चों, एज अफर्मेटिव सेंटेंस होगा तो एज एडजेक्टिव, एडजेक्टिव एज, ठीक है। और यदि वाक्य नेगेटिव होगा, positive degree का सेंटेंस आपका नेगेटिव में होगा तो सो एडजेक्टिव एज, अर्थ आता है एज एज का और सो एज का, ठीक है। कई किताबों में देखा गया कि नेगेटिव सेंटेंस हो उसमें सो लगा सकते हैं, एज लगा सकते हैं, जबकि अफर्मेटिव में हो तो सो एज भी लगा सकते हैं, दोनों में ये बोला गया, कई किताबों में मैंने पढ़ा है। लेकिन कंपटीशन लेवल पर बात करें हम लोग तो अफर्मेटिव में एज एज और नेगेटिव में सो एज लगाया जाता है, ठीक है। तो इसमें आप बहुत ही विशेष तरीके से इस पॉइंट को नोट करके चलें। तो अर्थ आता है इसका इतना जितना। जैसे हम बात कर रहे थे अभी, आ, सीता इतनी अच्छी है जितनी कि सरला है, तो इस सेंटेंस को बोलेंगे Sita is as as good as Sarla.
सीता इतनी अच्छी है जितनी की सरला है। और कभी कभार ऐसा भी हो जाता है, कभी कभी ऐसा भी हो जाता है कि इसमें वर्ब आगे भी लगी आ जाती है, इज जितनी है, आप भी आगे वर्ब लगा सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो आगे देखिए नेगेटिव सेंटेंस होगा, ये तो अफर्मेटिव में समझाया है मैंने, अब नेगेटिव में समझेंगे इसको। आ, जैसे Ram is not so dull, क्योंकि नेगेटिव है तो सो लगाएँगे हम लोग, ये भूलना नहीं है। So dull adjective as Mohan, Ram इतना मूर्ख या गंवार नहीं है जितना कि मोहन है, तो इसमें मोहन ज्यादा है, ठीक है। तो इसके बाद में आ, इसके बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप positive degree आप समझ लीजिए, ध्यान से देखिए। मैं दोबारा से और एक बार रिपीट करता हूं इसको, लेक्चर को। आ, पहले आप सेंटेंस में देखेंगे positive degree का सेंटेंस, जैसे उसमें जो एडजेक्टिव आता है वो अपने नाउन की विशेषता बताने के लिए आता है, और जिसकी विशेषता बताता है वो उसके आसपास ही लगा रहता है, कहीं भी लगा होगा तब भी वहीं आ जाएगा, अपने नाउन की विशेषता बताने के लिए वहीं आ जाएगा, ठीक है। तो उसमें नाउन को, एडजेक्टिव को फाइंड आउट करने के लिए, उसमें आपको क्वालिटी उसकी निकालने के लिए हाउ का प्रयोग करके आप अपने मन में उसको याद करके कि हाउ कैसा है, ठीक है, क्या करता है, क्या कैसे है। जैसे वह लड़की सुंदर है तो वह सुंदर लड़की है, तो उसके लिए कैसी है वो लड़की, तो लड़की कौन है, नाउन है, नाउन कैसी है मानी ब्यूटीफुल है, ठीक है। तो ब्यूटीफुल है तो ब्यूटीफुल एडजेक्टिव हो गया, क्योंकि नाउन की गर्ल की विशेषता बता रहा है, ठीक है। तो इसमें ऐसे ही आप फाइंड आउट करने के लिए हाउ लगा के देख लिया करो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी कभी, ठीक है, एडजेक्टिव में। तो positive degree में दो प्रकार के सेंटेंस आप यूज करके देखेंगे, दो प्रकार से होता है positive degree में। अफर्मेटिव सेंटेंस में एज एडजेक्टिव एज लगाने से होता है, और नेगेटिव सेंटेंस में सो एडजेक्टिव एज लगाने से होता है, ठीक है। और उसके बाद में जैसे मैंने आपके लिए एग्जाम्पल रखे हैं, अफर्मेटिव में यूज करके दिया है और नेगेटिव में यूज करके दिया है, देख लीजिए आपको ये सेंटेंस आप इन्हें नोट कर सकते हैं। तो बच्चों आज हमने positive degree के बारे में बताया है आपको, आप इस प्रकार से आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो आपको आज के बाद कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी, कोई भी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना चाह, नहीं करना चाहिए। और मैं आपके साथ जुड़ा रहूँगा इस चैनल से। और आप अब इसके आगे जो वीडियो देखेंगे, मैं आगे नेक्स्ट में आप देखिए Comparative degree के बारे में फुल कंसेप्ट के साथ में मैं आपको समझाऊँगा, बहुत बेहतरीन तरीके से समझाऊँगा, आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी। आप डिग्री आप ऐसे बनाएँगे जैसे पानी में तैरते हुए, हाँ ठीक है। तो इस प्रकार से तो और फिर Superlative degree को समझाऊँगा। आगे, आप, आप आगे वीडियो से चैनल से जुड़े रहने के लिए आपके बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.